गुड मॉर्निंग ठाड क्लास, आज हम फर्स चैप्टर से रिलेटेड एक एक्टिविटी करेंगे दे वर्ल्ड अराउंड अस, इसमें हमने पढ़ा था लीविंग थिंग्स और नोन लीविंग थिंग्स के क्या करेक्टरस्टिक है, वो हमने इसमें देखा था, तो उसी से एक एक्टिविटी हम करेंगे, पेस्ट फाइफ पिच्चर और लीविंग थिंग्स, आपको अपनी कॉप्पी में 5 पिच्चर जो लीविंग थिंग्स हैं, उनकी 5 पिच्चर पेस्ट करनी है, यह पिच्चर आप न्यूसेपर से ले सकते हैं, या कोई आपके पास पुरान यूज करके यहां पे इसको पेस्ट करना है जैसे मेरे पास ये है इस पिच्चर को मैंने बुक से काटा है तो इसको आप यहां पेस्ट कर सकते हैं तो इसमें आप क्या लिखेंगे यह क्या है यह मेरे पास कुछ पिच्चर पढ़ी है 1, 2, जैसे आप ये पेस्ट कर सकते हैं ये के, what is this? ये क्या है, tree ठीके, ऐसे आप क्या ठीके, तो इसी टाइप से आपको 5 pictures यहाँ paste करने है 1, 2, 3, 4, 5 तो ये pictures आपको अपनी copy में paste करना है, newspaper से आप ये pictures ले सकते हैं, newspaper cutting करके या फिर आप पुरारी बुक से भी उनको collect कर सकते हैं इसके बाद आपको क्या करना है जो non-living things है उनकी pictures भी आपको paste करने है next page पे यह देखे paste 5 pictures of non-living things हमारे आसपस जो भी non-living things है उनसे related कोई भी 5 pictures आप यहाँ paste करेंगे जैसे मेरे पास यह है shoes है यह आपको यहाँ paste करना है तो यहाँ पे आप इसके नीचे नाम भी लिखेंगे यह non-living है क्योंकि breathe नहीं कर सकता walk नहीं कर सकता तो यह non-living है इसके लिए आप लिखेंगे यह आप फिर next यहाँ पे देखिए यह क्या है यह भी non-living है arrow plane ठीक है plane आप यहाँ लिख सकते हैं यह non-living है यह आप पेस्ट कर सकते हैं और मेरे पास क्या है यह pencil ठीक है तो ऐसे ही आपको 5 pictures paste करने है 1,2,3,4,5 तो यह आपकी activity है जो आपको अपनी science ही copy में complete करना है उपर आपको यह heading लिखनी है activity paste 5 pictures of non-living things वो आप यह paste करेंगे and 5 pictures of living things तो यह आपको complete करनी है next class में आप यह मुझे दिखाएंगे complete करके